तुम कितने दूर हो मुझसे, तुम कितने दूर हो मुझसे, मैं कितना पास हूँ तुमसे। तुम्हें पाना भी नामुमकिन, तुम्हें खोना भी नामुमकिन। Hello Beautiful People, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? Tarot Lovers 111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। और मैं आज फिर से आ गई हूँ एक pick a card reading लेकर आप सभी के लिए, और एज यूजुअल ये भी रिलेशनशिप रीडिंग ही मैं कर रही हूँ गाइस। ओके, तो आज की रीडिंग का हमारा टॉपिक ये है गाइस कि क्या आप दोनों के बीच में नज़दीकियाँ फिर से बढ़ेंगी? जी हाँ, ये टाइटल इसलिए मैंने चूज़ किया है कि पहली बात तो आप में से ही किसी ने सजेस्ट किया है कमेंट में, और दूसरी बात ये है कि मैं जानती हूँ आप में से बहुत लोगों के रिलेशनशिप में दूरियाँ आ गई है, है ना। और अगर फिर से रिलेशनशिप को पहले जैसा बनाना है तो सबसे पहले इम्पॉर्टेंट बात होती है कि नज़दीकियाँ बढ़नी चाहिए, कंफर्ट जोन बढ़ना चाहिए, है ना। तो यहाँ पर नज़दीक क्या आप लोगों का रिकॉन्सिलेशन, आप लोगों का फिर से मिलना, कुछ भी कह, कह लीजिए, तो वो नज़दीकियाँ अब वापस कब बढ़ेगी? क्या चांसेस है आप दोनों के टूटे हुए बिखरे हुए रिलेशनशिप में फिर से नज़दीकी आने की? यही है आज का हमारा सवाल और यही है आज का हमारा टॉपिक। ओके, तो मैंने यहाँ पर आपको एक शायरी भी सुनाई थी कि तुम कितने दूर हो मुझसे, मैं कितना पास हूँ तुमसे, तुम्हें पाना भी नामुमकिन है और तुम्हें खोना भी नामुमकिन है। तो ऐसे ही सिचुएशन में आप हो कि ना ही आप उन्हें पा सकते हो और ना ही आप उन्हें खोना चाहते हो, है ना। तो आज देख लेते हैं कि क्या आपके पर्सन आपके साथ नज़दीक क्या फिर से बढ़ाते हैं या नहीं बढ़ाएंगे, या फिर वो आपसे दूर और दूर होते ही चले जाएंगे। क्या होने वाला है इस रीडिंग में। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल्स रखे हैं गाइस। ये है पाइल नंबर वन, पहला कार्ड है द ड्रीम, यानी कि सपने। ओके, सपने, जिन्हें लगता है कि आपका रिलेशनशिप एक सपना है, सपना बनकर रह गया, इसमें कोई हकीकत नहीं है, और आप चाहते हो कि इस सपने को पूरा करना, तो आप इस पाइल को चूज कर सकते हो। Okay, pile number one the dream, देख लीजिए गाइस। ये है पाइल नंबर टू पॉसिबिलिटीज, यानी कि कोई चांसेस, कुछ चांसेस, फिर से कोई दोबारा मौका, चांस, उम्मीदें, है ना। ये है दूसरा pile, pile number two possibilities, कि आपको लगता है कि इस रिश्ते में अब भी कुछ उम्मीदें बाकी है, कुछ पॉसिबिलिटीज बाकी है, तो आप इसे चूज कर सकते हैं। गाइस आप चूज कर लीजिए दोनों में से एक पाइल, दिल पर हाथ रखिए, पॉजिटिव एनर्जी में रहिए। ओके, दिल पर मेरे कब तक मुझे ऐसे ही तड़पाओगे, मैं आग दिल में लगा दूंगा कि पल में पिघल जाओगे।
एक दिन आएगा प्यार हो जाएगा। गाइस <laughs> जब तक आप पाइल सेलेक्ट कर रहे थे मैंने सोचा कि आपको एक गाना सुना देती हूँ छोटा सा, तो मैंने सुना दिया, ओके, जो याद आया मुझे। तो गाइस अब स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। ये है pile number 1, okay, so let's start our reading and let's see क्या आप दोनों के बीच में नजदीकियां फिर से बढ़ेंगी, चांसेस कितने हैं, ओके, यही हमें देखना है गाइस। जरा सी दिल में दे जगह तू, जरा सा अपना ले बना, जरा सा ख्वाबों में सजा तू, जरा सा यादों में बसा, मैं चाहूँ तुझको मेरी जां बेपनाह, फिदा हूँ तुझ पे मेरी जां बेपनाह। क्या आप दोनों के बीच में नजदीकियां फिर से बढ़ेगी? हाँ गाइस, देख लेते हैं। आप में से बहुत लोग तो अब उम्मीदें छोड़ चुके हो ना गाइस, मुझे पता है। चलिए गाइस, मैंने कर लिया कार्ड्स की शफलिंग और निकालते हैं यहाँ से कुछ कार्ड्स। पहला कार्ड आया है four of cups, okay, page of swords, wow, nine of pentacles, devil. दो कार्ड साथ निकले हैं गाइस, ओके, एक है टेन ऑफ पेंटिकल्स और दूसरा है king of swords. King of pentacles, high priestess, seven of cups, फाइव ऑफ वैंड्स और बॉटम में क्या आया है गाइस? टावर, टावर आया है गाइस बॉटम में। ओके, पाइल नंबर वन, आपको कुछ साइन और एलिमेंट बता देती हूँ। हालाँकि यहाँ पर सभी साइन हैं, आप देख सकते हो, पर सबसे ज़्यादा यहाँ पर मुझे पेंटिकल्स की एनर्जी नज़र आ रही है, यानी कि यहाँ पे अर्थ साइन है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि। उसके बाद में यहाँ पर मुझे वाटर साइन नज़र आ रहा है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। एयर साइन भी है, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि और फायर साइन भी है, लियो, सैजिटेरियस, एरिस, यानी कि सिंह, धनु, मेष राशि। सबसे ज़्यादा यहाँ पे अर्थ साइन है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न। तो गाइस, क्या आप दोनों के बीच में नज़दीकियाँ बढ़ेंगी, है ना? तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि कार्ड्स कैसे निकल कर आए हैं। ये कार्ड्स बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर बता बता रही है मुझे, है ना, कि आप दोनों के रिलेशनशिप में अभी क्या चल रहा है। अगर मैं सबसे पहले बॉटम ऑफ द डेक का जो कार्ड आया है, जो अभी आपके पर्सन की ओवरऑल एनर्जी है, है ना, तो यहाँ पर ये नज़र आता है कि टावर मूवमेंट आप दोनों के लाइफ में अभी भी चल रहा है। यानी कि आप में से बहुत लोग ऐसे हो जिनके रिश्ते में अभी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रखी है, रिलेशनशिप ब्रेकअप हुआ है, रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े, कुछ लोगों के लिए तो यहाँ तक या ये डिवोर्स भी हुआ है ऐसा नज़र आ रहा है, या डिवोर्स केस तक बात चली गई है अगर आप मैरिड हो, है ना। यानी कि रिश्ते की पूरी तरीके से बर्बादी यहाँ पर नज़र आ रही है। और आपके जो अभी पर्सन है जिनसे आप प्यार करते हो, जिनसे आप डील करते हो, वो अभी भी इस टावर मूवमेंट के फेज में ही चल रहे हैं। यानी कि उन्हें अभी भी ये यही लग रहा है कि आप दोनों का रिश्ता अब जो है बर्बाद हो गया है, ख़त्म हो गया है, और ये पर्सन इसी बात के एनर्जी में बैठे हुए इन्हें लगता है कि अब इस रिश्ते में इतनी ज़्यादा यू नो नाकामयाब ये हो गए हैं, है ना, रिश्ता बुरी तरीके से ख़राब हो चुका है, तो इस बात को लेकर बैठे हुए अभी आपके पर्सन, ठीक है, कि इसी एनर्जी में है, ओवरऑल एनर्जी इनकी टावर मूवमेंट की है, ओके। और यहाँ पर इसी वजह से, है ना, वो इस इन, जो भी प्रॉब्लम्स आपके रिलेशनशिप में हुई है ना, उसे ये इंसान अभी तक भूल नहीं पाए हैं, उससे ये निकल नहीं पाए हैं, उससे उन्होंने अपने आप को अभी तक हील नहीं किया है। You know twenty four hour इस, इस इंसान के दिमाग में जहाँ पर आप हो, जहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा ये याद कर रहे हैं या आपको मिस कर रहे हैं, वहीं पर आपकी और इनके बीच में जितनी भी प्रॉब्लम्स हुई थी पास्ट में, उन बातों को भी ये लगातार याद कर रहे हैं और उस एनर्जी से ये निकल नहीं पा रहे। यानी कि नेगेटिव थॉट्स, नेगेटिव एनर्जी, जितना भी यू नो गलत चीज़ें हुआ है ना आपके रिलेशनशिप में, बस ये चीज़ें इनके माइंड में चल रही है। इसी वजह से हो सकता है कि वो आपके ऑफर्स को ठुकरा रहे हैं, आपके ऑफर्स को नहीं ले रहे। यहाँ पर देखिए फोर ऑफ कप्स क्या दिखा रहा है, ये जो हाथ है ये हाथ आपके हैं, ये कप जो प्यार का कप है ये आप इन्हें ऑफर कर रहे हो, और ये इंसान बिल्कुल भी टस से मस नहीं हो रहे हैं, आपके ऑफर्स को नहीं ले रहे हैं, बिल्कुल बेरुखी दिखा रहे हैं, है ना। इन्होंने जो है अपना मुँह फेर लिया है आपसे और इस रिश्ते से, ऐसा यहाँ पर नजर आ रहा है, ठीक है। जबकि यहाँ पर गलतियाँ बहुत ज़्यादा आपके पर्सन की तरफ से हुई है, क्योंकि यहाँ पर आया है डेविल का कार्ड। डेविल का कार्ड आते हुए भी आपके पर्सन अभी बहुत ज़्यादा गुरूर में है, घमंड में है, आपको ऐसा, आपके साथ ऐसा बर्ताव कर रहे हैं यू नो कि आपसे कोई मतलब नहीं है इन्हें। आप चाहे जितना रो लो, जितना गिड़गिड़ा लो इनके सामने, जितना भी आप कोशिश कर लो ऑफर्स देने की, है ना, इन्हें मनाने की, इन्हें you know प्यार देने की, पर ये बिल्कुल भी गुरूर में बैठे हुए हैं, घमंड में बैठे हुए हैं, ओके। और यहाँ पर इस गुरूर और इस घमंड के साथ नजर आता है इनका कोई you know थोड़ा बहुत जो हैप्पी एनर्जी मुझे इस इंसान की नज़र नहीं आ रही कि आपके ऑफर्स को लेना चाहते हैं, पर जिस ढंग से ये सर झुकाकर बैठे हैं, इनके चेहरे पर एक जो दर्द है, है ना, उससे पता चलता है कि ये इंसान घमंड में तो है, गुरूर में तो है, पर कहीं ना कहीं अफसोस में भी है। मुझे यहाँ पर ये पर्सन ऐसे लग रहे हैं और अफसोस में यहाँ पर होने का रीज़न बहुत सारा आया है गाइस। अब मैं आपको बता दूं कि आपके रिलेशनशिप में मुझे तो लगता है कि पास्ट में तो बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े, आर्गुमेंट्स, डोमिनेशन, इग्नोर सब कुछ आपको किया गया है। या you know five of wands की जो एनर्जी है वो दिखाता है कि आपको बहुत बुरी तरीके से यहाँ पर दर्द दिया गया है, झगड़े किए गए, जलील आपको किया गया है। और यहाँ पर सिर्फ आपके पर्सन ने ऐसा नहीं किया है, आपके पर्सन के लाइफ में और आपके लाइफ में बहुत लोगों की यहाँ पर दखल अंदाजी, इन्वॉल्वमेंट भी मुझे नजर आ रही है, ओके, कि इन्हें जो है उकसाया गया है आपसे दूर कर, दूर होने के लिए, इन्हें बरगलाया गया है, आप कुछ भी कह सकते हो, यानी कि इन्वॉल्वमेंट, दूसरे लोगों की इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा थी गाइज आपके रिलेशनशिप में। और इसका खामियाजा जो है भुगतना पड़ा सिर्फ और सिर्फ आपको, क्योंकि आपने जो है दूसरे लोगों, दूस, आपके पर्सन ने जो है दूसरे लोगों का गुस्सा, दूसरे लोगों ने जो इनका ब्रेन वॉश किया है, वो सब भड़ास जो है आपके ऊपर निकाली है। यहाँ पर मुझे ये नज़र आ रहा है गाइज, ओके। और इस यहाँ पर जो देखिए पाँच छह लोगों का इन्वॉल्वमेंट यहाँ पर जो नजर आ रहा है, इस कार्ड को यहाँ पर प्रूफ करता है किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड, किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड, हाई प्रिस्टेस का कार्ड। तो ये तीनों कार्ड जो है काफ़ी है दिखाने के लिए कि कौन-कौन लोग आपके you know रिश्ते में शामिल हैं, जो नहीं चाहते थे कि आप दोनों को एक होना हो जाए, आप दोनों एक हो जाए, एक रिश्ते में बन जाए। तो बहुत ज़्यादा इन्हें you know आपका तमाशा यहाँ पर बना बनाया गया है पाइल नंबर वन, मुझे ऐसा लग रहा है, ओके। और इस रिलेशनशिप में, रिलेशनशिप के टूटने के पीछे बहुत सी चीज़ें हैं, जैसे कि डेविल का कार्ड यहाँ पर दिखाता है कि आपके साथ कितना धोखा हुआ है, आपको कितना ज़्यादा you know use किया गया है, आपको तकलीफ़ें दी गई है, आपके साथ बहुत सी बातें छुपाई गई है, you know तमाम वो चीज़ें यहाँ पर हो चुकी है। और हाई प्रिस्टेस एक ऐसे इंसान को दिखाता है जिसने आपके साथ बहुत सारे झूठ बोले हैं, बहुत सी बातें ऐसी है जो शायद आज तक आपको पता भी नहीं है, जो इतनी सारी बातें इस इंसान ने, आपके पर्सन ने यहाँ पर छुपाई है आपके साथ। और यहाँ पर जो बातें छुपाई गई है ना, वो यहाँ पर इन्हें किसी ने इंस्ट्रक्शन दिया है कि ये करो, ऐसे करो, ऐसे करो, गाइडेंस, गलत गाइडेंस आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा यहाँ पर दिया गया है। और इस पर्सन ने क्या किया है, अपनी जितनी भी you know negative thoughts, negative energy आपके पर्सन में जितनी भी थी वो उन्होंने आपके ऊपर उड़ेल दी, यू नो आपको ही दे दिया दर्द, जितना देना था आपको ही दर्द दे दिया। और बातें दूसरे लोगों की यहाँ पर बहुत ज़्यादा सुनी है और कोई तो है जो इन्हें बिल्कुल यू नो सही रास्ते पर जाने नहीं दे रहा और आपसे दूर और सिर्फ दूर और सिर्फ दूर यहाँ पर करने की कोशिश में अभी भी लगा हुआ है या लगी हुई है। ओके, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा गलत आपके साथ किया गया है गाइज। ओके, आपके पर्सन यहाँ पर मुझे लग रहे हैं पेज ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी से कि यू नो अभी भी ये इंसान आपको अभी स्टॉक कर रहे हैं, आपको देख रहे हैं, है ना। ब्लॉक तो किया ही होगा आपको डेफिनेटली, क्योंकि जो इंसान इस एनर्जी में होगा और दूसरों की बातें सुनेगा तो वो आप आपके सवालों का जवाब देने की हिम्मत इस इंसान के पास नहीं होगी। तो वो क्या करते हैं, मुंह छिपाते फिरेंगे, ब्लॉक करेंगे आपको, है ना, मुंह छिपाते फिरेंगे, आपके साथ फेस टू फेस बात करने की हिम्मत इस इंसान में नहीं होगी, क्योंकि घटियापन, घटिया हरकतें बहुत ज़्यादा यहाँ पर आपके साथ की गई है गाइज। आपको तो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर आंसू, दर्द, धोखा, चीटिंग आपको पाइल नंबर वन मिल चुका है आपके पर्सन से। You know कि कोई कोई भी कमी यहाँ पर बाकी नहीं छोड़ी है इस इंसान ने आपको तकलीफ देने में, और इसके पीछे जो है दूसरे लोगों का हाथ है, ब्लेसिंग्स, दूसरे लोगों का ब्लेसिंग्स है आपके पर्सन के सर पर, है ना। और इन्होंने क्या किया है, आपको तकलीफें दी है दूसरों की बातें सुनकर। ओके, इमेच्योर इंसान है, बेवकूफ़ इंसान है, दूसरों की बातों में आ जाते हैं, है ना। हालांकि बच्चे तो नहीं होंगे कि दूसरे कुछ सिखा दे इन्हें और ये जो है आ, लॉलीपॉप के बहाने जो है कुछ गलत कर दे, ऐसे इंसान तो बिल्कुल नहीं है। दिमाग तो इनको भी दिया गया है, पर अपने दिमाग का इस्तेमाल यहाँ पर नहीं करते, दूसरे लोगों के दिमाग पर चलते हैं आपके पर्सन। ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पर नजर आ रही है। और जो ये ऑफर्स अभी ये आपका ठुकरा रहे हैं ना, इन ऑफर्स को ठुकराने में भी आपके पर्सन की कोई भी इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं है। आपके पर्सन को कहा जा रहा है कि आपसे दूर रहना है, आपसे कॉन्टैक्ट नहीं करना है, आप आपसे बिल्कुल अलग करने के बारे में यहाँ पर उनके ब्रेन में बहुत सी गलत गलत बातें यहाँ पर डाली जा रही है। या तो इनके दोस्त डाल रहे हैं या इनकी फैमिली डाल रही है, you know, या फिर ये, या फिर ये हो सकता है कि आ, कोई थर्ड पार्टी और हो सकती है। ओके, यहाँ पर महिला का भी कार्ड आया है, लेडी का कार्ड आया है, कोई गर्ल हो गर्ल हो सकती है, है ना। तो यहाँ पर बरगलाया बहुत ढंग से जा रहा है गाइस। और किंग जो हमारा जो बॉटम में आया है उसने भी हमें यहाँ पर दिखा दिया है कि टावर मूवमेंट में ही अभी तक you know वहीं पर बैठे हुए आपके पर्सन वहीं पर घूम रहे हैं। उन्हें लगता है कि अब रिश्ता ठीक नहीं हो सकता, रिश्ते में बर्बादी हो चुकी है। तो इस टाइप की एनर्जीज है। पर यहाँ पर एक देखने वाली बात यह है गाइस कि टावर मोमेंट के आने के बाद भी, आपके ऑफर्स नहीं लेने के बाद भी, आपके साथ तमाम लड़ाई झगड़े करने के बाद भी, है ना, यहाँ तक डिवोर्स तक की नौबत, अगर आप मैरिड हो तो यहाँ पर डिवोर्स तक देने की बात हो गई, फिर भी ये इंसान आपको अपने दिल में कहीं ना कहीं संजो कर रखे हैं, अपने दिमाग से वो आपको हटा नहीं पाए हैं। यहाँ पर ये जो नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आई है, ये आपकी एनर्जी है गाइस। सो ये अभी भी आपको सोचते हैं, आप अभी भी इनके ख्यालों में हो, आप अभी भी इनके दिमाग में हो, है ना। और आपको जब ये सोचते हैं तो कैसे नज़र से देखते हैं कि आप एक परफेक्ट इंसान हो, एक मैरिज मटेरियल की तरह आपको देखते हैं कि you know आपके साथ जो भी कोई भी इंसान आपके साथ अगर शादी कर लेगा तो वो इंसान बहुत खुश खुशनसीब होगा। इस ढंग से आपकी इमेज, आपकी तस्वीर इस इंसान के दिल और दिमाग में है, है ना। और इसी वजह से भी हो सकता है कि ये इंसान आपकी तरफ फिजिकली बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील करते हैं। सेक्सुअल अट्रैक्शन इस इंसान का आपकी तरफ बहुत ज़्यादा है। और यहाँ पर ये भी हो सकता है कि जब आप लोग शुरुआत में मिले हो तभी इस इंसान ने ज़्यादा प्यार से ज़्यादा you know आपकी तरफ सेक्स अप्रोच ज़्यादा किया हो, है ना, कि सेक्सुअल होने के लिए ज़्यादा आपको प्रेशराइज किया गया, फोर्स किया गया, है ना, कि ऐसा रिलेशनशिप हमें रखना चाहिए। और हो सकता है कि आप में से बहुत लोगों ने या तो इनकी ये डिमांड पूरी कर दी या फिर इनकी ये डिमांड को नहीं माना, और तब जब आप मान गए तो आपको यूज़ कर कर चले गए, और जब आपने नहीं मानी तो आपको छोड़कर चले गए, यानी कि चिट भी मेरी पट भी मेरा, इस टाइप के एनर्जी में थे आपके पर्सन, ठीक है। और यहाँ पर मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है ना गाइस कि इस इंसान की एक जिद है यहाँ पर। ये इंसान जैसा कि डेविल के एनर्जी में है, कार्मिक रिलेशनशिप यहाँ पर नजर आ चुका है, और यहाँ पर जितनी भी हरकतें हुई है ना, देखिए आपको ऑप्शंस की तरह लेना है ना, आपको इग्नोर करना, आपको रिस्पेक्ट नहीं करना है ना, आपको बहुत ज़्यादा दर्द देना, नेगेटिव बातें आपको बोलना, तो ऑप्शंस की तरह हमेशा आपको बर्ताव करना, ट्रीट करना। तो यहाँ पर इस इंसान की मुझे अब यहाँ पर ऐसी जिद लग रही है ना गाइस कि डेविल के एनर्जी में जब कोई इंसान होता है ना तो उसे वो किसी ना किसी चीज़ को जब पाने की ख्वाहिश रखता है तो उसे पाकर ही रहना चाहता है, ऐसी एनर्जी से यहाँ पर होती है। तो आप लोग यहाँ पर बहुत से लोग कार्मिक रिलेशनशिप में मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हो, क्योंकि आ, इस इंसान की अभी मुझे कहीं ना कहीं जिद एक ऐसी लग रही है गाइस कि अभी तो ये आपसे दूर है, अभी आपसे ये कटे हुए हैं, पर इनके दिमाग में बहुत सी चीज़ें शादी को लेकर यहाँ पर चल रही है। You know कि ये जिस टाइप का तस्वीर इन्होंने आपका अपने दिमाग में डाल रखा है ना कि आप एक परफेक्ट इंसान हो, आपसे बेहतर इन्हें कोई नहीं मिल सकता, है ना। और आपकी तरफ जितना फिजिकल अट्रैक्शन हो सकता है कि इनकी, इनको आपकी आंखें पसंद हो, आपका बॉडी स्ट्रक्चर पसंद हो, आपके बात करने का तरीका पसंद हो, हो सकता है कि आप फाइनेंशियली अच्छे हो, आपका कैरियर अच्छा है, या फिर आप पढ़ ले, पढ़ने लिखने में आप अच्छे हो, टैलेंटेड हो, तो ये सब जो खूबियाँ हैं ना गाइस, ये खूबियों को ये इंसान बहुत ज़्यादा, इस इन खूबियों की तरफ ये इंसान अपने आप को बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड महसूस करते हैं। कहीं ना कहीं ये इंसान चाहते हैं कि ये आपके साथ शादी करे। जी हाँ, इनकी अभी थॉट्स यही चल रही है, क्योंकि यहाँ पर आया है टेन ऑफ पेंटिकल्स। तो टेन ऑफ पेंटिकल्स क्या दिखाता है? एक भरे भरा पूरा पूरा परिवार दिखाता है, you know एक एक अच्छा लाइफस्टाइल को दिखाता है, एक ऐसे इंसान को दिखाता है जो अपनी पूरी ज़िंदगी उस इंसान के साथ बिताना चाहता है। तो पर्सन आपके डेविल के एनर्जी में है, क्योंकि तमाम दर्द इन्होंने आपको दिया है। अभी भी ये इसी ब्रेकअप के स्टेज में ही है, उन्हीं पास्ट की बातों में ही अटके हुए हैं, भूल नहीं पा रहे हैं, है ना। हो सकता है कि आप में से ही कुछ लोगों ने इन्हें ब्लॉक कर दिया है, आपने इसे दूर कर दिया है। तो यहाँ पर ये सब तमाम चीज़ें ये अभी भी नहीं भूले। और कहीं ना कहीं इस इंसान को एक यू नो एक जिद लगी हुई है कि मुझे अगर शादी करनी है तो आपके साथ ही करनी है, भले ही ये इंसान खुद अभी आपके साथ रिश्ते में नहीं है, खुद इन्होंने आपको धोखा दिया है, खुद आपको चीटिंग किया है, पर इस इंसान के नज़र में अभी कोई और जच नहीं रहा है गाइस आपके सिवा। ऐसी एनर्जीज मुझे यहाँ पर नजर आई है guys, pile number one, that they want to get married to you and only you. शादी करनी है तो सिर्फ आपके साथ ही करनी है, पर अभी नहीं करनी है। अभी ये आपके कोई भी ऑफर्स नहीं लेना चाहते, आपके साथ अभी ये कोई भी नजदीकियां बढ़ाना नहीं चाहते। ओके, ये अभी आपको ठुकराएंगे, आपको और भी ये यू नो आपको थोड़ा इग्नोर ही करेंगे, आपको बहुत ज़्यादा स्टॉक कर रहे हैं, है ना, यहाँ पर अपनी फीलिंग्स को नहीं बता रहे, फीलिंग्स को दबा रहे हैं, है ना। तो यहाँ पर कुछ ना कुछ ये इंसान खिचड़ी मुझे पकाते हुए नजर आ रहे हैं कि ये वापस जरूर आएंगे। नज़दीकियाँ यहाँ पर बढ़ाने का कोई भी कार्ड नहीं आया है गाइस। हमारा आज का सवाल था कि क्या वो नज़दीकियाँ बढ़ाएंगे। नज़दीकियाँ बढ़ाने का तो यहाँ पर कोई कार्ड नहीं निकला है, पर इस इंसान का जो एक आ, आ, सोचने का जो ढंग है आपको लेकर, उस सोच में कहीं ना कहीं ये इंसान कम बैक करना चाहते हैं। वापस तो ये ज़रूर आएंगे, अभी नहीं आएंगे, इस चीज़ को होने में टाइम लगेगा। ओके, फिर भी मैं एक बार चेक कर लेती हूँ कि क्या ये इंसान नज़दीकियाँ बढ़ाने के लिए कोई कदम उठाते हैं, क्योंकि अभी यहाँ पर ये तो सिर्फ आपके ऑफर्स को ठुकराते हुए ही नजर आ रहे हैं, पर दिमाग में बहुत ज़्यादा इनकी थॉट्स चल रही है आपको लेकर। ओके, क्योंकि आपको ये एक परफेक्ट वाइफ मटेरियल या हस्बैंड मटेरियल ये देख रहे हैं, है ना, कि शादी करने के लिए अगर कोई परफेक्ट इंसान हो तो वो आप ही हो। इस टाइप की एनर्जीज मुझे यहाँ पर इस इंसान की नजर आ रही है। हो सकता है कि कभी-कभी अगर ये आपके साथ कांटेक्ट करते भी है तो बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े ही करते होंगे गाइस। ओके, अभी भी इनका ये जो तमाशा है वो ख़त्म नहीं हुआ है आपको दर्द देने का, मुझे ऐसा लग रहा है। मैं देखना चाहती हूँ कि क्या नज़दीकियाँ बढ़ाने के लिए ये कुछ कदम उठाएंगे। एक या दो कार्ड निकालूंगी गाइस मैं। गाइस निकालते हैं कुछ कार्ड्स, देखते हैं कि क्या होगा इनका कदम, क्योंकि इनके दिमाग में तो शादी के थॉट्स चल रहे हैं आपके साथ, पर इस अभी नहीं। ओके, अभी नहीं, ये अभी कुछ भी ऑफर्स नहीं आपके लेने लेना चाहते, पर फ्यूचर में क्या करेंगे। नाइन ऑफ वैंड्स मुझे और चाहिए, द स्टार। ओके, एक और निकालते हैं, Two of swords. So guys, अब इससे ज़्यादा मैं नहीं निकाल सकती। ओके, देखिए इन कार्ड्स में भी मैंने कोशिश की कि ये अपनी नज़दीकियाँ का बढ़ाएंगे आपके साथ, है ना। तो यहाँ पर भी जो निकला है वो यही निकला है गाइस कि ये इंसान डेफिनेटली दूसरे लोगों के बहकावे में ये इंसान चल रहे हैं, अपने दिमाग से ये नहीं चल रहे हैं, बहुत सी चीज़ों को बैलेंस अभी भी करने की कोशिश कर रहे हैं, है ना। ट्रस्ट इश्यूज इन्हें बहुत ज़्यादा हो रही है, इन्हें अभी लग रहा है कि ये फेल हो गए हैं रिलेशनशिप में, हर चीज़ में इन्हें जो है अपने आप को जब देखते हैं तो फेलियर के हिसाब से ही ये अपने आप को देख रहे हैं, है ना। और यहाँ पर स्टार का कार्ड एक आया है कि यहाँ पर ये इंसान कुछ ना कुछ विशेष यहाँ पर मांग रहे हैं। और मुझे यहाँ पर ऐसा लग रहा है गाइस कि आपके रिलेशनशिप में ना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हुई है, बहुत ही हद से ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो गई है। और इस इंसान को कहीं ना कहीं ये एहसास हो रहा है कि जो टावर मोमेंट आपकी लाइफ में आया है ना, आप दोनों के लाइफ में, और इस इंसान ने इतनी ज़्यादा गलतियाँ जो की है, इन्हें कहीं ना कहीं एहसास हो रहा है कि शायद अब कम बैक करना थोड़ा मुश्किल है, हो सकता है कि इस रिश्ते को फिर से शुरू करना थोड़ा मुश्किल है, है ना। ऐसी एनर्जीज में मुझे आपके पर्सन नजर आ रहे हैं कि सिचुएशन से निकलना, सिचुएशन से भागना आ, मुश्किल हो रहा है इस इंसान को। ओके, इसी वजह से यहाँ पर कुछ ना कुछ ये जो इनका जो थॉट यहाँ चल रहा है ना, आपको अभी भी याद करते हैं, आपको अभी भी पसंद करते हैं, शादी के बारे में भी जब सोचते हैं तो आपको ही सोचते हैं। तो ये जब इनके हाथ में नहीं हो रहा है, ये जब इसमें कुछ कर नहीं पा रहे, तो यहाँ पर इस चीज़ को पाने के लिए, यानी कि आपको पाने के लिए, आपके साथ शादी करने के लिए यहाँ पर कुछ ना कुछ विशेष ये मांगते हुए, मैनिफेस्टेशन ये करते हुए, ऊपर वाले से ये दुआ करते हुए मुझे कहीं ना कहीं नजर आ रहे हैं। स्टार का कार्ड तब आता है जब इंसान के हाथ में कुछ नहीं होता, जब हम खुद कुछ चीज़ नहीं पा सकते, तब हम ऊपर वाले से मन्नत मांगते हैं, राइट, कि अब हमारे बस में कुछ नहीं है, अब जो करना है आपको करना है, जो देना है अब आपको ही देना है। तो यहाँ पर आपके रिश्ते में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो गई है आपकी रिलेशनशिप। तो इस इंसान को भी कहीं ना कहीं लगता है कि अब इससे शायद मैं निकल नहीं पाऊंगा, जहाँ पर मैं फंसा हुआ हूँ और मैंने बहुत ज़्यादा गलतियाँ इस रिलेशनशिप में कर दी है और शायद अब कम बैक करना मुश्किल है। तभी यहाँ पर कुछ ना कुछ ऊपर वाले के ही भरोसा पर, भरोसे पर बैठे हुए मुझे ये इंसान यहाँ पर नजर आ रहे हैं और विश मांगते हुए मुझे नजर आ रहे हैं गाइस। ओके, तो आज का जो हमारा सवाल था कि क्या ये नज़दीकिया है ना, ये इंसान नज़दीकिया आपके साथ बढ़ाएंगे, ये हमारा सवाल था, है ना। तो मुझे यहाँ पर लग रहा है कि इस चीज़ को होने में बहुत टाइम लगेगा गाइस, क्योंकि आप दोनों के बीच में बहुत बुरा वक्त चल चुका है, हो चुका है, और जिन सब चीज़ों से निकलने में, हील करने में, है ना, इस दर्द से निकलने में इस इंसान को थोड़ा यहाँ पर वक्त लग सकता है। ओके, तो अभी, अभी के लिए ये इंसान आपसे नज़दीकियाँ नहीं बढ़ाएंगे, अभी के लिए ये आपको सोशल साइट्स पर स्टॉक करेंगे, आपको बहुत ज़्यादा याद करेंगे। ओके, आपके बारे साथ शादी के बारे में बहुत ज़्यादा थॉट्स इनके दिमाग में आएंगी, पर यहाँ पर ये फंसे हुए भी है। तो इन्हें अपने आप को हील करने दीजिए, इन सब तमाम मुसीबतों से निकलने दीजिए। इसके बाद में हो सकता है कि ये फ्यूचर में आपके साथ नज़दीकियाँ बढ़ाने के बारे में सोचे। तो पाइल नंबर वन, रीडिंग से बिल्कुल भी डिसअपॉइंट मत होना, ओके, क्योंकि आ, आप जानते हैं इंसान की किस्मत हर पल बदलती है, इंसान के थॉट्स हर पल बदलते हैं। आज की रीडिंग में ये निकला है तो हो सकता है कि कल कुछ और निकले, है ना, कल इनकी थिंकिंग चेंज हो जाए, कल इनके थॉट्स चेंज हो जाए आपके लिए, आपको देखने का तरीका इनका जो है चेंज हो जाए, इनमें कुछ सुधार आ जाए। तो यही सब उम्मीदें हम रख सकते हैं, ओके। और अपने आप को भी <clears throat> लाइफ में आगे बढ़ाइए, मूव ऑन करिए, क्योंकि मैं तो हमेशा कहती हूँ कि अगर बहुत ज़्यादा धोखा, चीटिंग अगर आपको दिया गया है तो ऐसे इंसान का इंतज़ार ना करना ही बेहतर होता है, ओके। तो मेरी हमेशा सिंपल लॉजिक और सिंपल थॉट्स होते हैं। तो इतना कहते हुए रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज गाइस। अपना रखना है बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते and bye bye. Hey guys, welcome back. So जिन्होंने भी पाइल नंबर टू पॉसिबिलिटीज़ यानी कि कुछ चांसेस, कुछ उम्मीदें बाकी है या नहीं है ना, इस कार्ड को आपने चूज़ किया है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग गाइस और देखते हैं कि आप दोनों के बीच में फिर से नज़दीकियाँ बढ़ेंगी। जी हाँ, यही है हमारा सवाल। क्या आप दोनों के बीच में नज़दीकियाँ बढ़ेगी? चांसेस है, पॉसिबिलिटीज़ है गाइस। हम्म, देखते हैं, ओके। चलिए गाइस, मैंने कर ली है कार्ड्स की शफलिंग, निकालते हैं कुछ कार्ड्स। पहला कार्ड आया है four of cups, eight of cups, judgement, okay cool, ace of swords, hmm, the fool, ten of swords, ten of wands, okay, king of cups, Wow, four of wands, beautiful. Wow, देखिए गाइस टेन की तीन एनर्जी आई है। ओके, टेन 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 देख रहे हैं आप, थ्री टेन, ट्रिपल टेन आया है गाइस यहाँ पर, और बॉटम में भी आया है व्हील ऑफ फॉर्चून, और हमारी यहाँ पर लग गई है लॉटरी। ओके <laughs> सुपर्ब कार्ड्स निकले हैं गाइस। तो आ, चलिए मैं अभी आपको यहाँ पर साइन और एलिमेंट भी बता देती हूँ। ओके, कि क्या निकल कर आया है आपके साइन और एलिमेंट। कप्स की ज़्यादा एनर्जी आई है, यानी कि वाटर साइन है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, सभी एनर्जीज है यहाँ पर। कप्स की ज़्यादा है। उसके बाद में यहाँ पर मुझे नज़र आ रहा है एयर साइन, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि और साइन भी है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि, फायर साइन भी है, लियो, सैजिटेरियस, एरिस, सिंह, धनु, मेष राशि पर वाटर साइन ज़्यादा है। ये आपके एनर्जी भी हो सकते हैं, आपके पर्सन की भी एनर्जी हो सकती है। ओके गाइस, गाइस इन कार्ड्स को देखकर मैं आपको एक शायरी भी सुनाती हूँ, सुनिए। ओके, मुझे रुलाकर रोना तो तेरी आदत बन गई है, मुझे रुलाकर रोना तो तेरी आदत बन गई है, जिस दिन मेरी आँख ना खुली, जिस दिन मेरी आँख ना खुली, उस दिन तुझे नींद से भी नफरत हो जाएगी। कैसी लगी गाइस, है ना? तो यहाँ पर यही हो रहा है, है ना? आपको यहाँ पर बहुत ज़्यादा रुलाया जा रहा है, आपको दर्द दिया जा रहा है, आपको आंसू दिए जा रहे हैं, और उस इंसान को शायद कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा जो वजह है आपके आंखों के आंसू की, है ना? जिस इंसान की वजह से आपके आंखों में आंसू आ रहे हैं, आपके दिल में बहुत ज़्यादा दर्द है, पेन है, है ना? और उस इंसान को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि ऐसा लगता है आपको, है ना? क्योंकि ये इंसान आपके रिलेशनशिप से चले गए हैं, आपको छोड़कर चले गए हैं, आपको अकेला कर दिया है, आपको लगता है कि इस दुनिया में अब इनके अलावा आपके पास कुछ नहीं है। ऐसी एनर्जी में आप यहाँ पर हो, यानी कि आपके पर्सन इस तरीके से आपके लाइफ से वॉकआउट हो गए, चले गए, ठीक है, करेक्ट है, रिलेशनशिप दूर हो गई है, आपके पर्सन आपकी ज़िंदगी से दूर हो गए हैं, ऐसा आपको लगता है, और शायद ये हुआ भी है, ठीक है। तो आज का जो हमारा सवाल है कि क्या ये नज़दीकियाँ फिर से बढ़ेगी या आपके पर्सन नज़दीकी आपके साथ बढ़ाएंगे, क्योंकि दूर तो जा चुके हैं, दिख रहा है यहाँ पर दूर चले गए हैं, तो अब वापस आकर क्या नज़दीकियाँ बढ़ाएंगे, क्या कोई चांसेस है, क्या कोई पॉसिबिलिटीज़ है, क्या आपको कोई उम्मीद है? आपने कार्ड भी यही चूज़ किया है, पॉसिबिलिटीज़ का, उम्मीद का, है ना? तो आपने ये कार्ड चूज़ किया है और मैं आपको यहाँ पर जवाब देती हूँ कि उम्मीद अभी बाकी है मेरे दोस्तों, समझे? <laughs> पाइल नंबर टू, उम्मीद यहाँ पर बहुत बाकी है, उम्मीद अभी जिंदा है और आपको भी ये उम्मीद नहीं छोड़नी है, क्योंकि डेफिनेटली आपके पर्सन जिनसे आप प्यार करते हो, डील करते हो, जो आपकी लाइफ का बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट हिस्सा है, वो इंसान वापस आपकी लाइफ में आएंगे और डेफिनेटली आएंगे और अपनी जो दूरियां थे वो मिटाएंगे और नज़दीकियां फिर से बनाएंगे। ओके, ये है आपके सवाल का जवाब जो मैंने आपको पहले ही दे दिया, क्योंकि यहाँ पर ये इंसान आपसे दूर होने के बाद में है ना, अभी आपसे दूर ही है, आपके ऑफर्स को नहीं एक्सेप्ट कर रहे, आपके प्यार को ठुकरा रहे हैं, आपसे दूर जाने की कोशिश कर रहे हैं, उन्हें आपको ऐसा दिखाया जा रहा है कि उन्हें फ़र्क नहीं पड़ रहा आप किस दर्द में हो, आप किस कंडीशन में हो, पर आपको दर्द देकर आपसे दूर होकर ये इंसान खुद यहाँ पर बहुत ज़्यादा डरा हुआ है, बहुत ज़्यादा परेशान है, बहुत ज़्यादा दर्द में है, पेन में है। ये जो दूरी इन्होंने खुद बनाई है, इस दूरी की वजह से ये इंसान खुद चैन की सांसें नहीं ले, ले पा रहे, क्योंकि यहाँ पर टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में आपके पर्सन है, यानी कि जितना दुख आपको हो रहा है इनसे दूर होने पर, उतना ही दर्द इस इंसान को भी हो रहा है आपसे दूर जाने पर। ओके, तो यहाँ पर बहुत बेचैन है गाइस, बहुत पछतावे में है, बहुत रिग्रेट में है। जानते हैं ये, इन्हें लगता है कि मैं <clears throat> इस इंसान से बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ या करती हूँ, पर मेरे रास्ते कहाँ हैं, मुझे रास्ते क्यों समझ में नहीं रहा है, नहीं आ रहे हैं, मैं बहुत ज़्यादा दर्द में हूँ। ये इंसान, आई कांट इवन एक्सप्रेस, ये इंसान बहुत प्रॉब्लम है गाइस। ओके, आपसे दूर होकर इनकी अच्छी एनर्जी मुझे नज़र नहीं आई है। ये एक ऐसे इंसान है जो परिवार के बोझ के तले दबे हुए इंसान है। परिवार के बोझ के तले इन्होंने अपनी खुशियां मार दी, अपने प्यार का गला घोट दिया, अपने परिवार की बातें इन्होंने सुन ली है ना, और इन्हें लगता है कि शायद इन्हें कभी इस, अ, you know इस दर्द से, इस प्रॉब्लम से और ये जिम्मेवारी जो अपने कंधे पर ढोकर चल रहे हैं ना, इनसे इन्हें कभी निजात नहीं मिल सकती, कभी छुटकारा इन्हें नहीं मिल सकता। तो यहाँ पर पाइल नंबर टू मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पर्सन ने यहाँ पर जितनी भी बेवकूफ़ियाँ की है आपके साथ रिश्ते में, ये बेवकूफ़ियाँ इस इंसान ने जानबूझकर मुझे नहीं लगता कि इन्होंने आपके साथ की है, इन्होंने किसी प्रपोज पर्पोज के साथ किया है कि को-, कोई ना कोई इस इंसान को ऐसी मजबूरी रही होगी कि इन्होंने अपना गलत जो एक नेगेटिव इमेज होता है, एक गलत चेहरा जो होता है वो आपके सामने प्रस्तुत किया है ना चाहते हुए भी। इन्होंने अपना जो डेविल का जो साइड होता है ना, अपने प्यार का गला दबाकर अपना जो, ताकि आप इनसे नफरत करो, ताकि आप इन्हें इनसे दूर हो जाओ, तो ऐसा इन्होंने अपना अलग चेहरा आपके साथ सामने जो है प्रस्तुत किया है, दिखाया है ना चाहते हुए भी। ये बिल्कुल भी नहीं चाहते थे कि ये इंसान you know आपसे दूर हो जाए। किंग ऑफ कप्स की एनर्जी में है, देख लीजिए ये इंसान आज भी, इस वक्त भी जब आप ये रीडिंग देख रहे हो, इस वक्त भी आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं ये इंसान। कभी भी इनके दिल से जो है आपका प्यार ख़त्म नहीं हो सकता, पर यहाँ पर इन्होंने ख़त्म कर दिया है, अपनी फीलिंग्स को मार दिया है, अपनी फीलिंग्स को, जज्बात को, जो भी प्यार आपके लिए थी इसका गला इस इंसान ने घोट दिया है, क्योंकि ये इंसान परिवार को बहुत ज़्यादा वैल्यू देते हैं।
परिवार को दर्द देकर, परिवार को दुखी कर कर ये इंसान आपको खुश नहीं कर सकते, आपकी लाइफ में खुशियां नहीं लेकर आ सकते, क्योंकि इन्हें लगता है परिवार की भी जिम्मेवारी बहुत बड़ी होती है और परिवार को दर्द देकर कोई इंसान खुश नहीं रह सकता। इस टाइप की मेंटालिटी आपके पर्सन की मुझे यहाँ पर नजर आ रही है। पर यहाँ पर जो ये क-, किया है ना इन्होंने, जो बचपना हरकतें, बेवकूफ़ियाँ, अपनी मनमर्जी करना, आपको you know बिल्कुल ठुकरा कर चले जाना, बिल्कुल ठुकरा कर मनमर्जी कर कर ही गए हैं, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने ऐसा दिखाया है कि ये ऐसा ऐसे है, ये ऐसे इंसान है, इन्होंने, इन्होंने जो है अपने आप को पोर्ट्रे किया है इस हिसाब से आपके सामने, मुख-, मुखौटा लगाकर इन्होंने दिखाया है कि आप इनके लाइफ में मैटर नहीं करते हो, आपकी कोई अहमियत नहीं है इनके लाइफ में। पर ये नहीं है, एनर्जी इनकी ये है, प्यार करते हैं आपसे अभी भी, पर नहीं बताएंगे, नहीं दिखा रहे, ऐसी है। गाइस देखिए, हालांकि ये इंसान अभी बहुत ज़्यादा प्रेशर में है, है ना, दूसरों के, अ, you know दूसरों की बोझ के तले ये इंसान दबे हुए, इन्हें लगता है कि इनकी अपनी फैमिली की तरफ भी बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है और ये अपना मुंह नहीं फेर सकते, है ना, ऐसा इन्हें ऐसा अभी फील हो रहा है, इसी वजह से ये चले गए हैं। आपको कॉल नहीं कर रहे, आपको ब्लॉक कर रखा है, आपके मैसेजेस का रिप्लाई नहीं करते, आपको कॉल बैक नहीं करते, आपको जब भी अगर ये कांटेक्ट कर भी लेते होंगे तो you know आपको, आपको बहुत ज़्यादा दर्द देने वाली बातें ये आपको करते होंगे, है ना, तो आपका दिल और भी टूट जाता होगा, क्योंकि ये सब ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं जो कि हकीकत नहीं है, इसमें बिल्कुल भी सच्चाई नहीं है। देखिए गाइस, हमारा सवाल है कि क्या ये नज़दीकियाँ बढ़ाएंगे, तो यहाँ पर आंसर आपको मिल चुका है कि डेफिनेटली ये इन सब तमाम, अ, जो भी हरकतें ये अभी आपको आपके साथ कर रहे हैं ना, आपको दर्द देना, दिखावा करना, है ना, आपको वैल्यू नहीं देना, आपका तमाशा बना, बनाना, जितने भी ये कर रहे हैं ना, ये सब गाइस ये सब बंद करेंगे, ये सब बंद करेंगे, अपने ये फीलिंग्स को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, ये वापस आपके लाइफ में आएंगे, क्योंकि यहाँ पर बहुत से पॉजिटिव कार्ड्स आए हैं और पॉजिटिव कार्ड्स जजमेंट का आया है, यानी कि जजमेंट क्या दिखाता है गाइस, रिकॉन्सिलेशन को दिखाता है, दोबारा मिलने को दिखाता है, ये आपकी लाइफ में वापस आना चाहते हैं ये दिखाता है, आपके साथ एक हैप्पी एंडिंग देखते हैं ये दिखाता है, गलतियां जो भी इन्होंने की है उस गलती को सुधारने को दिखाता है, खुद पछतावे को दिखाता है, है ना, आकर माफी मांगने को दिखाता है, तो जजमेंट यानी कि न्याय मिलने को दिखाता है। और ये इंसान जानते हैं कि मैं वापस आऊंगा या मैं वापस आऊंगी और उस इंसान के पास आऊं, आऊंगा जिसे मैंने बहुत ज़्यादा प्यार किया है और मैं प्यार करता ही रहूंगा। इस, इस रिलेशनशिप में इस इंसान की थॉट्स बहुत आगे तक जा रही है, शादी तक का सपना यहाँ पर चल रहा है आपके साथ। ओके, आपके साथ हो सकता है कि अभी you know अपने परिवार, अ, को एक, अ, you know परिवार के बातों में ये आ गए हैं, परिवार की बातें ये मान रहे हैं, और हो सकता है कि ये अपने आप को भी you know बहुत ज़्यादा कैपेबल बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि जिस दिन मेरा वक्त आएगा तब जो है मैं कुछ करूँगा इस रिश्ते को लेकर, और वो रिश्ता है आपका रिश्ता। अभी तो ये मान रहे हैं, जो जो परिवार इन्हें कहती जा रही है, परिवार के आगे ये झुके हुए हैं, हो सकता है ये उस लेवल पर नहीं पहुंचे हैं कि आपको ये अभी अपना सके, पर इन्हें लगता है कि वो वक्त आएगा जब मेरी चलेगी, जब मेरी बातें सबको सुननी पड़ेगी, उस दिन जो है मैं अपनी मनमर्जी करूंगा।
मैं उस इंसान को जिसे मैं प्यार करता हूँ उसके साथ मैं शादी करूंगा, उसके साथ मैं नई शुरुआत करूंगा, उसे न्याय दूंगा जिसे मैंने, मैंने बहुत ज़्यादा अन्याय कर दिया है। जीतना चाहते हैं आपके और इनके रिश्ते में ये जीत हासिल करना चाहते हैं। दे वांट टू विन। जीत का कार्ड यहाँ आया है और जीत इस रिलेशनशिप की डेफिनेटली होगी और साथ आया है यहाँ पर व्हील ऑफ फॉर्चून। तो क्या कहना गाइस, देयर इज नथिंग। यहाँ पर इतने पॉजिटिव कार्ड्स आए हैं। व्हील ऑफ फॉर्चून का आने का मतलब ये है कि ये इंसान खुद भी वक्त का इंतजार करे, कर रहे हैं यहाँ पर कि मेरा वक्त जिस दिन आएगा उस दिन हथ-, हथौड़ा जो है मैं ही मारूंगा। उस वक्त का ये इंतजार करते हुए नजर आ रहे हैं। और यहाँ पर वक्त का इंतजार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि बॉटम में आया है ये कार्ड, यानी कि आपको भी इन ये जो नज़दीकियाँ बढ़ने के लिए जो वक्त लगेगा ना, उसके लिए भी आपको इंतज़ार करने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर यूनिवर्स ही आपसे कह रही है कि आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। ये इंसान बदलेगा, ये इंसान अपनी जिम्मेवारियों से मुक्त होकर ये इंसान आपके पास वापस आएगा और इस रिश्ते में एक जीत हासिल आप दोनों को होगी। ये इंसान जीतना चाहते हैं इस रिश्ते को लेकर, नज़दीकियाँ फिर से कायम होगी। जो दूरियां यहाँ पर बढ़ी है, यहाँ पर वक्त आएगा कि ये दूरियां नज़दीकियों में तब्दील हो जाएगी फिर से। समझ रहे गाइस? तो बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड्स यहाँ पर आया है और सबसे बेहतरीन कार्ड जब ये आता है तो आप जानते हो आप में से बहुत लोगों का किस्मत बदल जाता है, है ना। आपने देखा हुआ है कि जब जब ये कार्ड आया है तब तब आपके पर्सन, आप में से बहुत लोगों के पर्सन वापस आए हैं। और इस रीडिंग में भी आप में से बहुत लोगों के पर्सन इन जिम्मेवारियों से, इन चीज़ों से, इन मुसीबतों से निकलेंगे और आपके पास वापस आएंगे, आपके साथ नज़दीकियाँ ये बढ़ाएंगे, डेफिनेटली बढ़ाएंगे। पाइल नंबर टू। और जो आपको यहाँ पर उम्मीद थी वो उम्मीदें आपकी फिर से पूरी होगी। जो ऑफर्स अभी ये आपका ठुकरा रहे हैं, ये वक्त आने पर आपके ऑफर्स को फिर से एक्सेप्ट करेंगे। अब यहाँ पर मैंने कहा है कि टेन का कितना कार्ड्स आया है आप देख लीजिए, ये भी टेन का ही कार्ड है, ये देख लीजिए, वन टू थ्री फोर, एक दो तीन चार, दस जो नंबर है यहाँ पर चार कार्ड आए हैं। ओके, तो यहाँ पर मैं आपको देती हूँ नंबर दस। ओके, तो नज़दीकियाँ कब बढ़ाएंगे? दस सेकंड में बढ़ाएंगे कुछ लोगों के लिए, शायद रीडिंग देखते देखते आ जाए आपको उनका मैसेज। दस घंटे, दस दिन, दस हफ्ते, बस इतना ही है जो मैं आपको टाइम दे सकती हूँ गाइज, क्योंकि मैं जानते हो आप इससे ज़्यादा मैं किसी को वक्त नहीं देना चाहती, है ना। और अगर आपके पर्सन की मजबूरियां बहुत ही ज़्यादा है, है ना, बहुत ही ज़्यादा अगर फैमिली प्रेशर में ये है, तो कुछ लोगों के लिए दस महीने भी हो सकते हैं। तो आपको देखना है कि आपका सिचुएशन कैसा है, आपके पर्सन कितने ज़्यादा अपनी फैमिली की तरफ लॉयल है, कितना ज़्यादा फैमिली की बातों को इग्नोर नहीं कर सकते, ये चीज़ आपको देखनी है, ध्यान देनी है और उसी हिसाब से आपको वक्त चूज़ करना है। दस सेकंड, दस मिनट, दस दिन, दस घंटे या दस महीने या दस हफ्ते। ओके, तो यहाँ पर दस का सबसे इम्पॉर्टेंट रोल आया है आज की रीडिंग में। तो और मैंने आपको दिया है नंबर दस, नजदीकियाँ बढ़ाएंगे, दस का नंबर है आपके लिए पाइल नंबर टू। तो देख लेना दस के नंबर में आप में से कितनों को रिजल्ट यहाँ पर मिलती है। आपके कमेंट जब आएंगे तब मुझे पता चलेगा। तो पाइल नंबर टू आपकी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रीडिंग यहाँ पर आई है, हिम्मत बिल्कुल भी नहीं हारना है। ओके, ये इंसान डेफिनेटली चाह, खुद चाहते हैं कि आपके साथ नज़दीकियाँ बढ़ाएं। ओके, आपसे दूर होकर बिल्कुल भी खुश नहीं है, दर्द में है, प्रॉब्लम में है, पर यहाँ कहीं ना कहीं फैमिली प्रेशर के नीचे दबे हुए हैं गाइस। ओके, तो इतना कहते हुए रीडिंग को करती हूँ क्लोज। अपना रखना है आपको बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइस।